हेलो सात्यों एक्जाम एक्सिसमें आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों आज की वीडियो में हम एक इंपोर्टेंट फैक्ट लेकर आए हैं जो कि आपके रिजल्ट जब आप देख रहे थे तो वहाँ पे आपको लिख रहा था सभी फैक्ट को हम डिसकस करेंगे क्यों किसी का मतलब फैल नहीं होता है जरा ध्यान से सुनिएगा और देखिएगा ठीक है वीडियो बहुत छोटी होगी मगर जो इंपोर्टेंट फैक्ट ही बताया जाएगा जरा यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपके सामने लिखा गया है नौदे बिद्याले रिजल्ट फैल और पास छात्र जुड़े इसका मतलब है यह सभी सोरी यू आर नॉट कांसीडर फॉर एड्मिशन इन बेन सेलेक्टर निष्ट इन वैलिट कंबिनेशन अपक्रेडियेंट और इसके साथ साथ यहाँ पे लिखा गया है इन सब का मतलब क्या होता है बारी क्यों समझेगा इसका मतलब समझे किसी का मतलब फेल या पास नहीं होता है पास बच्चों को admission कब से होगा इस पे भी हम discussion करने वाले हैं तो चलिए सबसे पहले आम आपको बता दे कि sorry you are not considered for admission in main list का मतलब होता है कि आपकी जो first list आई है यानि कि पहले 80 छत्रों का जिसमें selection हुआ है उसमें आप select नहीं हुए है या 40 बच्चों का कई जगा 80 का shift होता है कई जगा 40 का भी sit होता है तो उसमें first shift में जो पहली आपकी list आई है उसमें आपने selecting नहीं कर पाए हैं उसके बाद दूसरी बात आती है invalid combination gradient यहाँ पे आपका data birth जो do b डाल रहे थे do b या आपका एक और गलती होता है जिसे आप कहते है roll number कोई ना कोई एक mismatch कर रहा होगा तभी लिख रहा होगा ठीक है एक और आप क्या रहा था string वाला करके वहाँ पे आप गलत के सासाथ अधिक number डाल कर रहे होंगे अधिक number लिख रहे होंगे बस इसका मतलब यह होता है कि आप पास है ठीक है पास है लेकिन आपका admission 100% होगा की नहीं यह नहीं पता है यह कहा गया यहाँ पे कि आपको congratulations you are provisionally selected for admission admission के लिए आप selected हैं लेकिन किसी प्रकार के आपके में कमी पाई जाती है तो आपका admission निरस्ट किया जाएगा ठीक है अब बात आती है पास बच्चों का admission कब से होगा सबसे पहले आप सभी को 11 से लेके 15 की बीच में आप सभी का school से phone आएगा कि आप अपने विद्धाले में आईए या एक call letter आता है ठीक है तो हो सकता है वेटिंग लिस्ट के बारे में ठीक है वेटिंग लिस्ट की समस्या बहुत सारे बच्चों को हो है तो वेटिंग लिस्ट आपका October के first week में देखने को मिल सकता है ठीक अब किसी को किसी परकार की समस्या बात परती है डोकुमेंट से related तो हम आपको बता दे कि एक डोकुमेंट के वीडियो आएगी कितने वजे वो आएगी आपके सामने 6 बच के 30 मिनट पे आज पीए में ओके तो सभी पास और फेल बच्चे इस वीडियो को देख लेना क्योंकि फेल बच्चों के लिए भी important है आएक वेटिंग लिष्ट में आए तो पास हो जाएंगी तिसरी point आपके सामने आती है कि रूलर के लिए और अर्वन के लिए तो वीडियो का link description में है डोकुमेंट अगर तेजी आपको तो उसका भी link description में है दोस्त मैं उम्मेद करता हूँ कि हर एक point को आप समझ चुके होंगे वीडियो अच्छी लगए और इंटरेस्टिंग लगए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना यहाँ पे class 6 नौदे की त्यारी class 9 नौदे की त्यारी सासस में सैनिक स्कूल और CHS की भी त्यारी कराई जाती है अता आप सभी से निवेदन है कि आप अपने आसपास के एरिया से उन बच्चों को जोड़िए जो इन सब की free up cost में त्यारी करना चाहते हैं बाइ बाइ टेक केर जैहिंत